कि कुछ दिन खास होते हैं, उनमें जुड़े हमारे जस बात होते है, कुछ अंदेखी खुशियों का इंतजार कर रहे होते है, कुछ अपनों के सपने थी साथ होते है बेवज़ा जब जहरव पर मुस्कुराहट आ जाती है यही तो पलियादगार होते है कि गनीमत तुम्हारी चुकाए कैसे यह जो प्यार हो गया है तुमसे उसे भुलाए कैसे कि गनीमत तुम्हारी चुकाए कैसे यह जो प्यार हो गया है तुमसे अब इसे भुलाए कैसे यूँ तो अफसाने रोज मिलते है पर मुकदर पे जो नाम लिखा था तेरा उसे मिटाए कैसे दूर ही जाना था तो पास क्यों आया था इतने करीब कि तेरे दूर जाने के डर से मैंने मर ही जाना था तू मेरी कम जोरियों से वाकी फोच चुका था शायद इसलिए तो नहीं है कर डाला था जो तुझे बदलना ही था खुद को तो पहले मुझे क्यो बदल डाला था क्या होता है ना इश्क के मनजर में लोग अकसर बदल जाया करते हैं यूँ तो कहते है कि प्यार उस से करो जो जैसा है पर मैं जाने के लोगों के खियाल पलट जाया करते हैं जो तुझे बदलना ही था खुद को तो पहले मुझे क्यों बदल डाला था कि हर आलम में मैंने पाया सिरफ तेरा साया था अच्छा मुझे एक बात तो बताओ कोई आ गई है तुमारी जिंदगी में या मुझे से ही मन बर गया है यूँ ही बदल गए हो तुम या मुझे से कुछ गलत हुआ है अरे बताते तो जाओ मेरे दोस्ट वनना हम खुद को कोशते रहेंगे तुम्हारी पुरानी याद को यूँ ही इस तरह बस खरोचते रहेंगे तुमसे की वो तमाम बाते मुझे याद आती है तुम्हारी वो वादे और कस्मे मुझे फिर भी खेर जाती है तुम कहा करते थे मैं औरोसा नहीं हूँ जो अक्सर हर लड़का कहते है कि बात अब भी हो रही है हमारी ये वो स्टेज होते हैं साथ होकर भी साथ नहीं होते तो बात अब भी हो रही है हमारी पर उन बातों में हम नहीं मैं और तू हो गया है मिलने को अक्सर तुम बुलाया करते थे मेरे नखरे दिखाने पर रूट जाया करते थे कि मिलने को अकसर तुम बुलाया करते थे, मेरे नखरे दिखाने पर रूट जाया करते थे, पर अब जब मैं बुलाती हूं तुम्हें, तुम्हें मेरे हिनाम पे नजाने कौन से कौन से दोस्त मिल जाते है, मेरे हिनाम पे नजाने कौन-कौन से पुराने काम भी आदा जाते ह इकार्य भीгу Touha जब मैं बात करा गृत थी किसी ओर से मुने जलने की पूमें से आ जाती थी और वर पुझ अजलने की पूविफन में से आ जाती थी और तुमें मतलब ही नहीं है जब मैं अपनी पग, अपनी किसे ने कहानीय सुनाया करती थी तुम जट्चा जवाब दिया करते हैं और शायद तुम्हारी पुरानी यादों के सारी आपर लूगी कि महफिले यू सज जाती है आज के लिए कि महफिले यू सज जाती है आप लोगों की वज़े सही इसमें चमक आती है लिखते तो बहुत अर्शे से थे हम अब लोगों की नजर में आपकी विज़े सही आप आते हैं एक क्लास ये कि जिसे लाइक हम बेट्रों से आते हैं या मॉल से निकलते हैं तो भार लोग खड़े होते हैं जो भीक मांग रहे होते हैं जो बहुत ओल्ड होते हैं कुछ बहुत छोटे होते हैं तो उनके लिए कुछ लिखे है कि भीक नहीं मतलब कुछ बेच रहे होते है, छोटी मोटी चीजे, कि भीक तो नहीं मांग रहे हो, इसी बात की परक रख लो, कि भीक तो नहीं मांग रहे हो, इसी बात की परक रख लो, एक फुक्का लेने कोई तो कह रहे है, दस रुपे ही त यू भी तो कि यू भी तो महल से निकलेओ उसकी चाई पानी का भी तो खियाल कर लो कर दो